नमस्कार, मैं विष्णु नारायण the Bihar mail के लिए। जैसा कि आप सभी जान ही रहे हैं, उसमें बहुत भूमिका बांधने की ज़रूरत नहीं है। हम इस समय Begusarai ज़िले में हैं और Begusarai से, Begusarai के Kanwar Jheel से लाइव हैं। Begusarai के Kanwar Jheel की जब भी बातचीत होती है तो वो बातचीत प्रवासी पक्षियों तक भी पहुंचती है। हम जब आ रहे थे खासतौर से इस रास्ते में, तब भी बातचीत हो रही थी कि इस, इस दौरान चारों तरफ से देश दुनिया के अलग अलग हिस्सों से जो मजदूर लौट रहे हैं उनके लिए जो एक शब्द हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो प्रवासी हैं। प्रवासी का मतलब होता है जो आता है और आकर के लौट जाता है। और जो Bihar के रहने वाले ही बासिंदे हैं, Bihar के रहवासी हैं, उनको क्यों कर प्रवासी कहा जा रहा है। हालांकि विषय थोड़ा दूसरा है। ये Kanwar Jheel है, Begusarai की आइडेंटिटी, Begusarai की पहचान, देश दुनिया में इसको लेकर के बहुत सारी बातें होती हैं। Oxbow करके इसका कहा जाता है और ये करीब करीब कितने चौदह कोस में, चौदह कोस समझिए तो चौदह चौको छप्पन किलोमीटर में कभी ये पूरी झील हुआ करती थी। अभी जहाँ हैं लगभग वो बीच में हम खड़े हैं। कमल भी आप लोगों को दिखाई पड़ रहा होगा, मगर ये इलाका धीरे धीरे और ये पूरा पूरा झील भी धीरे धीरे माफियाओं के भी कब्जे में है, अतिक्रमण भी हो रहा है इसको लेकर के बहुत सारी चीज़ें उगाई हैं। ये चूँकि हम बीच में हैं तो वो इसको लेकर के जो स्थानीय हैं उनसे बातचीत करते हैं कि उन लोगों की इस चीज़ को लेकर के क्या कुछ याददाश्त है। सर अपना नाम बता दीजिए और फिर उसके बाद बातचीत शुरू करते हैं।
जी, मैं रजनीश भारती हूँ और मैं यहाँ का स्थानीय निवासी हूँ।
जी। हम्म,
और अभी Kabar Jheel के बारे में जहाँ तक बात है, हम लोग करीब पचास साल हमारी उम्र हुई है, लेकिन हम लोग बचपन में इस झील में सालों भर इसमें पानी रहता था
जी। हम्म, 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 हम्म,
और मछलियाँ यहाँ की इतनी स्वादिष्ट होती थी और इतना प्रजाति इसमें मछलियों की पाई जाती थी कि Kabar Jheel के मछली के नाम पर लोग आंख मूंद करके दूसरे पोखर का भी मछली दूसरे जगह जा कर के बेच लेते थे।
अच्छा।
इतना इसका महत्व था इस।
हम्म, हम्म, हम्म,
और उसके बाद और खासियत था कि इस पानी नाव पर बैठ कर के इस पानी में सिर्फ हल्दी और नमक दे करके जो मछली यहाँ पर बना करके लोगों को खिलाया जाता था, वो जो अद्भुत स्वाद लोग एक बार ग्रहण कर लिए तो फिर जीवन भर वो तरसते रह गए वैसा नज़र अथी करने के लिए, ये करने के लिए।
हम्म, हम्म,
तो बहुत प्रकार की जड़ी बूटियाँ भी यहाँ पर होती थी और प्रवासी पक्षियों का बृहत्तर डेरा था यहाँ पर।
हम्म,
मतलब करीब पाँच सौ प्रकार के पक्षी यहाँ पर आते थे। पूरा का पूरा झील जो है सो कि जाड़े के मौसम में पक्षियों के कलरव से एकदम गूंजते रहता था और एक अजीब तरह का यहाँ का अलौकिक दृश्य दिखाई पड़ता था।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो सब तो बिल्कुल अब ख़त्म हो चुका है। न यहाँ पर पानी है, न वहाँ पर पहले वाला कहीं कुछ है। तो धीरे धीरे यह अपने विलुप्तता अवस्था के कगार पर जा रहा है। ये बहुत ही दुखद है।
हाँ।
तो ये इसके पीछे जैसे आप लोग स्थानीय हैं, मछलियाँ इतना हुआ करती थीं, साइबेरियन से लेकर के अलग अलग प्रजातियों के देश दुनिया से जो इतने पक्षी आया करते थे, तो क्या वजह पाते हैं आप लोग कि ये सारी चीज़ें खत्म होती चली गई?
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
Bihar में हर चीज़ में बात करने में थी का थी कि क्यों ज़रूरत पड़ जाती है?
हम्म हम्म हम्म। तो वही हुआ जो कि वर्तमान समय में वो अपने विरासत को हम लोग अक्षुण्ण नहीं रख पाए। हाँ, इसके प्रति उपेक्षित नज़रिया जो है सो कि भेदभावपूर्ण नीति जो है सो कि पूरी तरह कभी इसके महत्व को उजागर करने की कोशिश ही नहीं किया जाए कि यहाँ के लोगों के लिए इसका कितना महत्व है और इसके सौंदर्य को और कितना निखारा जाए, इस पर कहीं कोई नहीं हुआ सकारात्मक प्रयास।
हम्म
वैसे अखबारों में बयानबाजियाँ ढेर सारी हुई, इसके नाम पर लूट खसोट भी हुआ, लेकिन कहीं धरातल पर कोई काम हुआ ही नहीं।
हम्म हम्म। चुनाव होते हैं, Begusarai का चुनाव इस बीच बहुत चर्चित रहा, देश दुनिया में उसको लेकर के बहुत सारी बातचीत हुई। वो तमाम प्रत्याशी जो यहाँ से लड़े उनका इस पर कोई नजर नहीं रहा क्या?
और नज़र ये सिर्फ एक चुनावी मतलब वादे के तौर पर नेता लोग इसका उपयोग करते हैं, क्योंकि यहाँ के किसानों का यहाँ आजीविका से जुड़े हुए हैं, तो उनको सिर्फ अपने प्रलोभन के जाल में फंसा करके ठग करके एक बार उनसे वोट ले लिया और जीतने के बाद तो फिर दोबारा कभी दर्शन दिए नहीं, जो आज तक यहाँ से इस नाम पर वोट लेकर के गए।
हम्म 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 हम्म। जैसे इस इलाके में अगर मैं आपसे समझने की कोशिश करूं, ये इतना बड़ा स्पैन रहा होगा। आप बताते हैं कि मुजफ्फरपुर का एक बारह कोस का कोई चौड़ है बड़ैला, और इसको जो है आप लोग कबरेला बोलते थे।
हम्म, बड़ेला बड़ेला चौर हाँ। हाँ।
तो ये सारी चीज़ें, ये तो इसकी वजह से वाटर लेवल भी बहुत सारी चीज़ें सही रहा करती होंगी आसपास की। अब तो पानी पानी की भी समस्याएं साथ साथ होने लगी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल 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 बिल्कुल। हाँ, ये तो बहुत बड़ी समस्या आने वाली है।
अब तो चारों तरफ लोगों को पानी खरीद कर पीना पड़ रहा है।
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
यहीं पर मुश्किल से इस एक तरीके से इस कैंपस में ही कह लें कि जो हम एक संत महात्मा जहाँ डेरा जमाए हुए थे, वहाँ भी देख रहे हैं कि केन वाला पानी आ गया है उनके पास,
हम्म। जी जी। जी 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 सही बात है, सही बात हाँ।
है ना? मतलब संत महात्मा जो साधना में तल्लीन हैं, उनके पास भी पानी पहुंच गया है केन वाला।
हाँ।
तो और आप कह रहे हैं कि ये मीठे पानी का झील हुआ करता था या है भी, या इसकी मछलियां जो थी वो इतनी देश दुनिया में इस तरीके से चर्चित हुआ करती थी कि एक बार यहाँ खाने के बाद लोग कहीं और का उनको अच्छा नहीं लगता था।
जी जी जी। हाँ।
तो इसके पीछे क्या राजनीतिक वजह ज़्यादा है या क्या कुछ वजह आप लोग पाते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल हाँ। तो इसमें राजनीतिक वजह भी है कि इसके संवर्धन और मान लिया जाए कि जो इसका विकास के लिए कहीं से कोई कार्य नहीं किया गया और कुछ प्रकृति की बदलती हुई जो व्यवस्था अवस्था जो है ना क्योंकि बारिश का स्तर धीरे धीरे कम होते गया है तो बारिश जब नहीं होने लगा तो यहाँ पर पानी सूख जाने लगा है।
हम्म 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 हम्म
बारिश में तो कुछ पानी रहता है उसके बाद फिर पानी सूख जाता है। तो मछलियों का मान लिया जाए कि यहाँ पर अभाव हो गया या पक्षी जो यहाँ पर आते हैं प्रवासी पक्षी तो उनको यदि भोजन नहीं मिलेगा तो कितने दिन तक यहाँ पर टिकेंगे?
हम्म। हम्म हम्म
पहले यहाँ पर धान की खेती होती थी और भी बहुत बात यहाँ पर था उसको खाने पीने के लिए जो पानी में मिल जाता था।
हम्म हम्म
अब उनको चारा मिलता ही नहीं है तो बेचारे कुछ दिन तो रहते हैं उसके बाद फिर यहाँ से बैरंग वापस हो जाते हैं।
हम्म। तो यहाँ के स्थानीय लोग भी तो कम जिम्मेदार नहीं कहे जा सकते इसके लिए। अगर प्रवासी मजदूर जो मेरी जानकारी है थोड़ी बहुत इस इसके बारे में तो उसमें यह है कि यहाँ के स्थानीय लोगों ने प्रवासी जो पक्षी आए उनको मार करके खाना शुरू किया इसकी इसका बाज़ार हाट लग जाया करता था इस पूरे इलाके में।
हम्म हम्म।
ऐसा भी था कुछ?
हाँ। हाँ हाँ एकदम पूरे तरह से यह बाज़ार मतलब मतलब हम लोग हम लोग के बाज़ार में या आसपास जितने भी मार्केट हैं उसमें पक्षियों का बाज़ार लगता था।
आप आइए इस तरफ़। हम्म।
और यहाँ बगल में एक चेरिया बरियारपुर है तो वो चेरिया बरियारपुर कहा जाता है नाम ही इसीलिए पड़ा कि वो चिड़ियों का बाज़ार था।
हम्म।
हाँ।
अच्छा तो वो आज अपभ्रंश हो करके टूट फूट करके।
वो अब बरसों करके वो चेरिया बरियारपुर रह गया यहाँ पर।
हम्म।
तो यहाँ पर चिड़ियों का बाजाबते बैठ करके बेचा जाता था लोग आते थे खरीद कर ले जाते थे अपनों उसका मान लिया जाए कि नहीं नहीं उसको खाने के लिए उसको भक्ष्य होता था उसको खाते थे
तो वो पालने के लिए नहीं होता था वो आ, वो खाने के लिए हो।
पालने का कोई यहाँ मतलब जो प्राकृतिक सिर्फ जो दिए हुए थे उसका बस दोहन होता था।
उसको।
अच्छा।
पक्षी को तो ये पता नहीं था कि यहाँ पे आके हम आ रहे हैं यहाँ पे पहले जैसा कोई माहौल है।
हम्म हम्म
एक तो बारिश कम होती गई उसके बाद उसका कोई संरक्षण यहाँ मिला नहीं।
हम्म
एक तो प्रकृति के मतलब दंड के कारण यहाँ पे उसको उस टाइप से उसको कुछ पता नहीं था कि हम जहाँ जा रहे हैं वहाँ भी मेरा वातावरण उस टाइम अनुकूल था।
हम्म हम्म
लेकिन यहाँ चारों तरफ जो मतलब उसका जो सुरक्षा दो सरकार जो जो पब्लिक या जो भी बोलिए जो उसको मुहैया होना चाहिए वो उसको मिल नहीं रहा था।
हम्म।
चारों
सिर्फ़ सिर्फ़ प्राकृतिक प्राकृतिक तौर पर इसकी क्या वजह रही? जैसे आप लोग क्या पाते हैं यहाँ से?
मतलब हाँ हाँ।
कभी बाढ़ की बात आती है कभी उसकी वजह से ज़मीन ऊँची हो गई ऐसी कोई कोई बातचीत सुनने को मिलती है?
नहीं सबसे बड़ी बात है कि जैसे बहुत सारा पेड़ पौधा या कट रहा है या दोहन हो रहा हो तो सबको पता है कि प्राकृतिक मतलब बहुत सारा रीजन है।
हम्म हम्म।
कल का आप जैसे आ रहे थे आप देखे चिमनी जो कि वो लीगल अलीगल मतलब कोई प्रोसेस से वो था नहीं।
जी हाँ। चिमनी चिमनी को लेकर के जो थोड़ा पीछे करेंगे रजत आप तो मैं एक बात खास तौर से बताना चाहता हूँ और जो हम विस्तार से एक रिपोर्ट लिखेंगे उसमें इस बात का ज़िक्र भी करेंगे कि ये पूरा इलाका या पूरा जो स्पैन है वो एक तरीके से Kanwar Jheel का ही स्पैन है।
हाँ।
और इसी लगभग स्पैन के भीतर ही एक जय मंगला गढ़ करके जो एक देवी की देवी की, की मूर्ति और उसके बाद उनके नाम से ही एक मंदिर भी है जिसको शक्तिपीठ कह रहे हैं। उसी के पास एक वन विभाग का खासतौर से जो आमतौर पे आप देखते होंगे एक वन विभाग का बोर्ड लगा हुआ था जिस पे लिखा हुआ था कि इस इलाके विशेष में किसी भी तरीके का आप आगजनी नहीं कर सकते हैं, किसी भी तरीके से आप आग नहीं लगाइए। मगर इस इलाके में जब आप इस कैंपस में दाखिल होते हैं, अगर छप्पन किलोमीटर का दायरा है तो समझिए कि आप घंटे भर तो इसी में चलते रहेंगे, मगर ऐसा कुछ हुआ नहीं हमारे साथ। और वो भी उस स्पैन में भी आपको हर जगह जो है चिमनी और भट्ठे सारा सब कुछ देखने को मिलता है, बसावटें देखने को मिलती हैं। तो स्थानीय लोग भी कम जिम्मेदार नहीं है इसके लिए।
हाँ हाँ।
इसके लिए जो भी भूमाफिया हैं, जो लोग भी, जो भी बिजनेस मॉडल है
जो भी
हम्म हम्म।
वो इसका कहीं ना कहीं इस पूरे स्पैन को ख़राब करने में, इस पूरे Kanwar Jheel को ख़राब करने में और इस पूरे इलाके के वाटर लेवल को भी ख़राब करने में महत्वपूर्ण कारक है।
यहाँ का ये Kabar Jheel जो है सो जो वाटर लेवल की आपने बात की, तो मेन पर्पस ये वाटर लेवल है। अगर यहाँ का मतलब पानी सूखेगा तो जितना भी ये तो चौदह कोस जो अभी बताया आपको, चौदह कोस ये तो इस वाटर की बात हो रही है जो ऊपर में है, लेकिन इसका जो वाटर लेवल है पूरा क्षेत्र का वाटर लेवल इसी पे डिपेंड करता है।
हाँ, हाँ, हाँ,
जो Kabar Jheel है इसका जो चौदह कोस के अलावे जो अंडरग्राउंड का जो वाटर है, ग्राउंड लेवल जो वाटर है, वो इसी पे डिपेंड करता है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल,
फुल्ली डिपेंड वाटर लेवल जिसका कोई मतलब रख रखाव मतलब एक तरह से सिर्फ पेपरबाजी हो रहा है कि हम ये कर रहे हैं या जल जीवन हरियाली कुछ भी उस टाइप से कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ज़मीन पे आके तो आप खुद देख रहे हैं कि हाँ क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है, जिसका सख्त ज़रूरी है।
हाँ। मतलब आमतौर पे जब आप भोपाल जाते हैं तो भोपाल को झीलों का शहर कहा जाता है। एक स्पैन हम देख करके आए हैं, मगर वो इससे बड़ा स्पैन नहीं है। अगर आप वहाँ कभी गए हों और यहाँ आपको ऑन कैमरा जो सारी चीज़ें दिखाई पड़ रही हों, तो ये जो झीलों का शहर भोपाल को कहा जाता है और उसकी जो सबसे बड़ी झील है उसका स्पैन इस स्पैन के सामने कुछ नहीं है। तो ये जो इलाका है और जो विस्तार है, मतलब जब सर हमसे बातचीत हो रही थी, कह रहे थे कि आप जहाँ तक आपको दिख रहा है वो और जहाँ तक आपको नहीं दिख रहा है वो भी, ये सब कुछ Kanwar Jheel का ही इलाका है। क्या सर यही बात है?
हाँ सही बात है। हम्म।
तो इसके बारे में और कुछ बताइए, आप लोग इसको लेकर के कैसा किस्सा कहानी, आप लोग तो बराबर आते जाते होंगे, सिर्फ जय मंगला जो देवी की, देवी का मूर्ति और मंदिर है वहीं तक तो नहीं होगा आप लोगों का आना जाना?
नहीं, हम लोगों की खेती यहाँ पर होती है तो हम लोगों का आना जाना लगातार बना ही रहता है।
हाँ हाँ जी।
हाँ तो
तो जी और कुछ बताइए इसके बारे में।
और तो यहाँ जो सामने दिखाई पड़ रहा है वो टीला, वो बौद्ध स्तूप है।
अच्छा। अच्छा।
वहाँ पर तीन टीला था।
बहुत दूर है यहाँ से।
हाँ बहुत दूर है यहाँ से, लेकिन रास्ता है आगे से।
हाँ हाँ रास्ता है। तो ये सारा बौद्ध धर्म का जो भग्नावशेष है या उसका भी बहुत सारी चीज़ें जो स्तूप हैं और जो उस दौरान में बहुत सारे जगहों पर जिनको इटाहा कहा जाता है या बौद्ध स्तूप है तो वो भी आपको इस इलाके में देखने को मिलेगा।
हाँ तो हाँ हाँ हम्म।
तो एक ऐतिहासिक लिहाज से भी
तो उसको भी ढहा दिया गया जमींदार जो जिनकी वहाँ पर ज़मीन थी तो उसको तोड़ करके उसको सीधा जीर्ण शीर्ण कर दिया है।
हम्म हम्म हम्म।
वो भी बेचारा एकदम खत्म, आखिरी साँसें गिन रहा है वो।
तो एएसआई का भी जगह जगह पर साइट है जो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया। मेरे पास एक नंबर आया भी था, हालाँकि फिर बातचीत नहीं हो गए। नौजवानों से बातचीत करते हैं। बुज़ुर्गों ने तो अपने ज़िंदगी का दो तिहाई कम से कम जी ही लिया है। नौजवान जो अब आते हैं और ख़ास तौर से इन्हीं को लेकर के हमेशा बातचीत होती है, चाहे रोज़गार के सवाल पर हो या पढ़ाई लिखाई के स्तर पे हो या वोट भी आप पहली बार करना चाहते हैं तो जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, पिछले बार एक पहला वोट वालों को मांग लिया था ना उन्होंने कि शहीदों के नाम। तो Kanwar Jheel के नाम पर कभी वोट पड़ने की संभावना नहीं दिखाई पड़ती है।
शहीदों के नाम पे। नहीं तो
आप अपना नाम बताइए, अपनी उम्र बताइए सबसे।
मेरा नाम शिशुराज है और मेरी उम्र 19 वर्ष आयु मेरी आयु है। मैंने फ़र्स्ट टाइम वोट किया है इस रिसेंट इलेक्शन में।
उन्नीस वर्ष है। अच्छा क्या बात है।
तो यहाँ पे बेसिकली प्रॉब्लम क्या है कि जो भी कम्युनिटी है, कम्युनिटी अवेयर नहीं है अपने रिसोर्सेज को लेके कि उसके पास क्या रिसोर्स है, क्या उसको नेचर दिया है।
हम्म हम्म, बिल्कुल। जबकि आपके पास तो इतना ज़बरदस्त और शानदार रिसोर्स है।
पहल पहला प्रॉब्लम है।
हम्म
दूसरा प्रॉब्लम है कि सवाल जो हम उठाते हैं, कोई इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन का नहीं उठाता, कोई स्कूल का नहीं उठाता, कॉलेज का नहीं उठाता।
हम्म
रिलीजियस एंगल ही हर चीज़ आप ब्लैक एंड वाइट में देखते हैं, बाइनरी में देखते हैं।
हम्म हम्म
तो इसलिए ये सब जो मुद्दा है, इन्वायरमेंटल कंसर्न जो है या जो वाटर लेवल की बात हो रही है, एक्यूफर की बात हो रही है, वो सब अभी इंडिया में मास कॉन्शसनेस वैसा नहीं हुआ है कि मेन स्ट्रीम मुद्दा बने।
हम्म हम्म हम्म
इसी कारण से अनेक भोला बाबू हमारे एमपी हुआ करते थे गिरिराज जी से पहले।
हम्म हम्म
भोला बाबू ने भी मतलब कि बहुत सारे बातें कही कि ये होगा वो होगा। काबर महोत्सव भी मनाया गया। अरविंद जो आदरणीय हमारे जो भी राष्ट्रपति हैं वो भी आए थे काबर महोत्सव में, लेकिन इसके नाम पे हो रहा है।
हम्म इसके लिए कुछ नहीं हो रहा।
एक्चुअली ग्राउंड लेवल इसके लिए कुछ नहीं हो रहा है। और जो भी आप देख रहे हैं ये एकदम इसका जो कहते हैं ना फाइनल स्टेज है, लास्ट नेल इसका कॉफिन में होगा अगर इसको पाँच साल के अंदर कंजर्व नहीं किया गया तो।
हम्म हम्म हम्म
पहला बात तो है कि बाढ़ जो है सो आना रेगुलर हो गया है। बाढ़ आता था तो जो मेन जो इसका जो Oxbow Lake है तो नेचुरल लेक है, कोई इसका वाटर सोर्स नहीं।
हम्म हाँ। Oxbow Lake हाँ एक टेक्निकल टर्म इसको लेकर के आप इस्तेमाल कर रहे थे वो क्या होता है Oxbow?
हाँ Oxbow Lake है, Oxbow Lake. Oxbow Lake मतलब होता है कि इसका कोई नेचुरली ये मतलब कि इसमें कोई इसका सोर्स नहीं है पानी का, वो रेन वाटर और जो डिप्रेशन है बीच में लैंड का, इसी पे ये पूरा जीता है लेक, इसका पूरा इकोसिस्टम उसी पे डिपेंड करता है।
हम्म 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 हम्म।
तो रेनफॉल पैटर्न,
Oxbow Lake से समझिए कि जैसे गाय या बैल होते हैं तो उनका जो खुर होता है तो कुछ कुछ उसी तरीके का कि उसमें पानी आकर के जमा हो जाता है इस वजह से वो साफ़ सुथरा भी रहता है।
हाँ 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 हाँ, वो वो आप एक टर्म बोल सकते हैं कि जैसे वो जनरली जंगल में क्या होता है कि हाथी चलते हैं तो उनका जो पैर का डिप्रेशन होता है उसमें एक अपना इकोसिस्टम होता है, वही उस टाइप का ही एक इकोसिस्टम है।
जी। हम्म हम्म
लेकिन यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये जो पूरा एरिया देख रहे हैं, पानी हम तो मेरी आयु में तो पानी हम कभी भरा नहीं देखे।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
लेकिन मेरे दादाजी ऐसा कहते हैं कि 25-30 साल पहले यहाँ पे खेती नहीं हो पाता था, पूरा पानी से भरा रहता था और इनएसेसिबल था, कोई भी काम का नहीं था।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन बाढ़ आया तो इस लेक के लिए तो वो मतलब कि किलिंग हुआ, लेकिन जो लोकल पॉपुलेशन है जो इस पर डिपेंड करता है उसके लिए बहुत बड़ा लाइफ लाइन साबित हुआ।
हम्म। हम्म।
मैक्सिमम एरिया अंडर कल्टीवेशन है, जैसे आप यहीं देखिए कि वो शुगर केन प्लांटेशन है वहाँ पे, वो शुगर केन प्लांटेशन आज से 25 साल पहले पॉसिबल नहीं था, ठीक।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
और इसी टाइप से पूरे एरिया में आसपास में खेती होने लगा है।
हम्म।
और दो तीन प्रॉब्लम बेसिक है। पहला तो है कि पेड़ को काट दिया गया, रेकलेस डिफॉरेस्टेशन एकदम, कोई पूछने वाला नहीं, कोई कहने वाला नहीं।
हम्म
जो भी वन विभाग है, एएसआई है, यहाँ पे एकदम कम्प्लीटली जीरो।
हम्म हम्म
और ग्रामीण लोग का कोई ऐसा सेंसिटिव ये नहीं है कि कोई एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस होता है किसी भी चीज़ के साथ कि ये हमारा है, तो रिलीजियस इंपॉर्टेंस है, लेकिन कोई इन्वायरमेंटल इंपॉर्टेंस इसका नहीं है। जैसे कि पास्ट में कल्चरल एक्सचेंज का ये भी रहा, गढ़ भी रहा, जैसे बौद्ध की स्तूप भी है तो देवी भी है, तो कल्चरल एक्सचेंज भी होगा, लेकिन वो सब कोई इंपॉर्टेंस नहीं है।
हम्म।
एक ही स्टोरी इंपॉर्टेंट है कि जयमंगला माता की मूर्ति थी और शक्तिपीठ है, यहाँ कुछ पॉजिटिव वाइब है, रिलीजियस सिग्निफिकेंस है, लेकिन इन्वायरमेंटल कंसर्न कम्प्लीटली जीरो है दोनों तरफ से। नेता वही सवाल उठाएंगे, पॉपुलिस्ट रिजीम है, तो नेता वही बात करेंगे जो जनता सुनना चाहती है, तो जनता इसके बारे में ज़्यादा सुनना नहीं चाहती है।
हम्म। हम्म। जैसे शिशुराज, ये मेरा निजी तौर पर मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, क्योंकि Bihar घूमने के नाते जो हमारी भी समझदारी Bihar को लेकर के बनी है, उसमें ऐसा मैंने पाया है दो तीन बार Begusarai आने की वजह से भी कि Begusarai के लोगों की पॉलिटिकल कॉन्शसनेस बरकरार है इस चीज़ को लेकर के, तमाम तरह की चीज़ों को लेकर के।
हम्म। हाँ।
ऐसा नहीं है कि वो, ऐसा नहीं है कि इसमें कोई किसी के भीतर आप पाते हैं कि उनके बस भीतर कोई पॉलिटिकल सेंस नहीं है, ऐसा नहीं पाता हूँ। मतलब आपकी उम्र 19 साल है, आप 18 साल के बाद आपने पहली बार वोट किया होगा, संभवतः इस बार भी विधानसभा चुनाव होंगे तो आप वोट करेंगे, है ना।
जरूर करेंगे।
तो वो मगर उसके बावजूद यहाँ किसी भी तरीके का पॉलिटिकल सेंस इन जनरल लोगों के भीतर क्यों नहीं, और इसको इसको इनकलकेट करने का कहीं कोई जरिया नहीं नजर आता आप लोगों को, कोई उम्मीद नहीं नजर आती।
नहीं, देखिए जैसे कि यहाँ पे क्या हुआ ना कि यहाँ पे जैसे कि कम्युनिज्म का मतलब कि Begusarai गढ़ रहा है, तो उस टाइम पे क्या होता था कि कम्युनिस्ट लोग ग्रास रूट लेवल पे ज़्यादा रिलाई करते थे, लोकल ऑफिसेस, लोकल लीडर, वो सिस्टम था। लेकिन जब से लीडरशिप और पावर में सेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हो गया तो लोकल लीडर और लोकल लोकल वॉइसेस अब ज़्यादा मैटर नहीं करता है ना। एजेंडा सेट दिल्ली में होता है और मास में लोग भीड़ की तरह वोट देते हैं। कोई लोकल मुद्दा वहाँ नहीं है, वहाँ नेशनल मुद्दा है, ठीक ना। वहीं से बाइनरी बन जाता है तो लोकल आप क्या वॉइस उठाइएगा। जैसे आप बोले कि पॉलिटिकल जो आप अवेकनिंग है मासेस का क्यों नहीं हो पा रहा है, क्यों क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है कि मेरा पानी कहाँ है, मेरा शिक्षा कहाँ है, क्यों वाटर का कमर्शलाइजेशन हो गया, ठीक, जबकि हमारे पास इतना बड़ा freshwater lake है, सरकार क्यों नहीं पानी दे रही है। तो ये सब सवाल ख़त्म है। लोकल लीडर नहीं हो रहे हैं अच्छे, पॉलिटिक्स से बहुत लोग को घिन आने लगी है। मैं पॉलिटिक्स की बात करता हूँ, लेकिन मैं शायद संभवतः पॉलिटिक्स में जाना नहीं चाहता।
क्यों नहीं जाना चाहता? उसका रीज़न है कि अब सारा कुछ मनी मनी से हो गया, पावर से हो गया। जैसे कि बेगूसराय में क्या हो, क्या है कि जैसे आप मेन जैसे कन्हैया का चुनाव हुआ तो कन्हैया के चुनाव से हम लोग को क्या सीखने को मिला कि कन्हैया के चुनाव में ऐसा भी कि उनके घर के बगल वाले भी उनको वोट नहीं दिए और दूर के भी आदमी वोट दिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे कनेक्ट आइडियोलॉजी पे कम हो रहा है और सेंटिमेंटल इशू पे ज़्यादा हो रहा है। तो सेंटिमेंट बेसिक है, रिलीजियस है या तो कास्टिस्ट है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
लोकल असेंबली इलेक्शन होगा तो उसमें कास्टिस्ट सेंटिमेंट पे वोट पड़ेगा।
हम्म
तो 12 परसेंट जो हम लोग भूमिहार हैं जो भी यहाँ पे, वो एक वोट बैंक अलग हो गए, बाकी अलग वोट बैंक हो गए, सेग्रीगेशन हो गया वोट बैंक का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो लोकल मुद्दा क्यों उठाना? वो तो वैसे भी हर्ड में मास मेंटालिटी वर्क करता है, तो इस वैसे वोट देगा।
सही बात। हम्म
Kabar Jheel में हम लोग खड़े हैं तो उसी मास मेंटालिटी का ये भी शिकार है।
हम्म
नहीं तो इसके लेवल पे जैसे कि मान लीजिए कि इसको रामसार कन्वेंशन के बाद, जो कि इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन लेक्स है, उसके बाद इसको गवर्नमेंट अपने अंदर ले लिया और बहुत सारा काबर का ऐसा हिस्सा है जिसपे कि बाइंग एंड सेलिंग पे सैंक्शन लगा हुआ, वो बिकता नहीं है ज़मीन, ऐसा है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन यहाँ के लोकल आदमी का भी सेंटिमेंट है कि हमारी ज़मीन है, अगर आप उसके लिए एडिक्वेट कंपनसेशन नहीं देते हैं या तो अल्टरनेटिव नहीं देते हैं, गवर्नमेंट दोनों में फेलियर है ना।
हम्म हम्म हम्म
आप कहिएगा कि प्रोटेक्टेड रीजन है इसमें खेती नहीं करो, तो फिर आप अल्टरनेटिव दीजिएगा, तो यहाँ कोई आसपास में इंडस्ट्री नहीं है, बेगूसराय में बस थर्मल है और बाकी तो कोई बड़ा इंडस्ट्री रहा नहीं।
हाँ। हम्म हम्म
बेगूसराय भी तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन ही हो रहा है, तो उसका तो कोई सवाल ही नहीं, फर्टिलाइज़र बन ही रहा है कि कितने युगों से बन रहा है, तो उसका कोई कब बनेगा कब चालू होगा वो तो छोड़ ही दीजिए।
अंतिम में जाते जाते शिशुराज, चूँकि एक सवाल सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ ही जाती हैं। प्रवासी पक्षियों का सवाल यहाँ पर है, प्रवासी मजदूरों का सवाल आप लोग के इलाके तक, आपके घर तक, आपके दरवाजे तक पहुँच ही गया है।
हाँ एकदम एकदम है, एकदम पहुँच ही गए।
इस बार के विधानसभा चुनाव में कहीं प्रवासी मजदूरों के मसले को कहीं भी देखते हैं आप, कहीं कोई उसको लेकर के ग्राउंड पर कोई सेंसेशन महसूस करते हैं, कोई कंपन महसूस करते हैं?
देखिए एक एक सेंटी ए, एक एक सेंटीमेंट तो ज़रूर है कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो सेंटीमेंट है वो तो बना है मजदूरों में कि जब आप भी
हम्म। नहीं, वो वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट मतलब लास्ट में फोकस होकर के एक व्यक्ति पर केंद्रित हो जाएगा, वो वो एंटी नीतीश होगा ना।
केंद्रित हो जाएगा। हाँ, एंटी नीतीश होगा या नहीं होगा उसको आप उतना क्लियरली नहीं कर सकते हैं।
अगर एंटी नीतीश, मैं समझने की कोशिश कर रहा हूँ आपसे कि एंटी नीतीश अगर होगा तो नीतीश विद बीजेपी में फिर वो गड़बड़ हो नहीं हो जाएगा।
हाँ,
तो ट्रांसफ़र हो जाएगा ना फिर कास्ट पे।
कास्ट बेसिस पे हम आपको स्टार्टिंग से क्या बोल रहे हैं कि पूरा पॉलिटिक्स कास्ट पे नीट है।
हम्म हम्म
यहाँ बाढ़ भी आ जाएगा ना, पूरा डूब जाएगा, लोग मर भी जाएंगे, फिर।
हम्म।